हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल एमकोम अकाउंटनसी पे आपने अपितक हमारे चैनल को सब्सक्रेब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्रेब कर लीजिए और स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो प्लीज सब्सक्रेब नगेश का लिए किया और स्टार्ट एक्सपेंस उसके लिए किया वानिस मिलेंगा He has also received rent of 6,000 from late outing plot situated in an urban area Received rent from suburban area के जो उसका plot है उसको rent रिसी हुआ वो भी also taxable है 6,000 He has received overtime remuneration of the 3,000 रूपीज 3,000 रूपीज नोन-taxable हो जाएगा क्योंकि उसका remuneration की क्या है कि ज्यादा अगर मिला हो salary की हिसाब से होता है remuneration कि 3,000 रूपी के हिसाब से 3,000 रूपी तक कोई tax नहीं है वैसे तो उसकी salary की हिसाब से उसका overtime के tax rate ते होता है लेकिन यहाँ पर बहुत कम मिला है तो वो non-taxable ही होगा the interest income of deposit in a foreign bank located outside of India was 9,000 outside India है तो उसका जो income हुआ है deposit और interest होगा वो हमारी क्या होगी taxable income इंडिया के अंदर होता तो भी non-taxable या taxable के हिसाब से अलग-अलग rules थे लेकिन foreign है तो हमें tax pay करना पड़ेगा अगर no dividend or no interest हमें नहीं मिला है तो हमें tax में थोड़ा relief मिलता है लेकिन अगर हम interest के लिए बाहर से loan ले रहे हैं या फिर हम interest मिल रहा है तो वो हमारे लिए taxable होगा he has also received a rent of 7,200 from a let out house owned by him उसके नाम पर जो house है उसमें से उसको rent रिसी हुआ 7,200 तो हमारे नाम पर एक house एक home होता है तब तक हमको tax relief मिलते हैं मतलब जो उसका खुद का घर है उसका rent 7,200 है उसका non taxable हो जाएगा what would you would be his taxable income under under the head income from her other sources for assessment year 2019-20 तो उसका assessment year मतलब यह हो जाएगा 2019-20 और उसका previous year हो जाएगा 18,19 तो इससे table बनाए लएंगे computation of the taxable other sources income offers श्री पद्रेश परसन पर यहाँ पर हम नाम लगे लगे किसका श्री पद्रेश इंडियन citizen है और resident ordinary resident भी है assessment year अभी मैंने बताया 2019-20 आएगा previous year आएगा हमारा 2080-20 और फिर particular और रुपीज ले लेंगे सबसे पहला क्या कैस था income of rent from subletting house subletting house की उसकी जो income है वो हमारी taxable हो जाएगी लेकिन उसने जो expense किया है वो हमको exempted मतलब tax relief मिलेगा received rent from let outed situated in a urban area also उसका मैंने अभी समझाया था आपके plot भी जो उसके लिया है उसके rent रिसी हुआ वो अपका taxable हो जाएगा received overtime remuneration इसके कुछ criteria होते लेकिन यह इतना कम मिला है तो इसका non taxable रहेगा अगर ज्यादा मिला होता तो हमें tax salary की साबसे remuneration का tax के percentage निकालते लेकिन यहां पर कम है तो वो non taxable रहेगा interest income of deposit in a foreign banks also उसे income जो हुई है foreign bank में invest करने से वह अमारी taxable हो जाएगी received rent from let out a house owned by him उसके नाम पर जो house है उसमें rent मिला है इसलिए उसका वो non taxable हो जाएगा और total हमारा final answer आजाएगा 25,500 यह हमारा total taxable income आ चुका है thank you for watching वीडियो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को subscribe कर दीजिए thank you for watching वीडियो कर दीजिए